पाठ पाँच, क्या होगा यदि आप मर जाते हैं? हम सभी गलत कारणों से जीवन बीमा खरीदते हैं, भय, लालच, दया, निराशा, कर। जीवन बीमा का असली कारण, अपने परिवार की सुरक्षा के लिए यदि तुम मर जाते हो। कभी समझाया नहीं जाता। कंचन चंदर दिल्ली की एक प्रसिद्ध कलाकार हैं। आप उसे पेज तीन पर देख सकते हैं, दैनिक टैबलॉइड कैमरे पर मुस्कुरा रहे हैं। मैं उससे मिलने के लिए हुआ था एक कॉमन फ्रेंड का घर। और जैसे ही यह खेला गया, बातचीत जल्द ही स्थानांतरित हो गई उसका पैसा। वैसे भी मैं कला के बारे में बहुत कुछ नहीं जानता था। वो एक कहानी के बीच में थी जिसे मैंने अब तक सैकड़ों बार सुना था। ए धक्का मुक्की वाला बैंक संबंध प्रबंधक एक आश्चर्यजनक बीमा सह निवेश का वादा करता है उत्पाद। आप अपने बैंक पर भरोसा करते हैं। आप ऐसे समय में पले बड़े जब बीमा का मतलब सुरक्षा था और अच्छा रिटर्न, टैक्स ब्रेक के साथ। यह संबंध प्रबंधक बहुत है प्रेरक, कई बार कॉल करता है, बहुत आकर्षक है। आपकी आँखों में ईमानदारी से देखता है और उत्पाद के बारे में अपना व्यक्तिगत वादा देता है। मैं वहाँ हूँ। वे कहते हैं, कंचन की कहानी भी अलग नहीं थी। वो दो के लिए एकमुश्त राशि निकालना चाहती थी साल ताकि वो यूके में अपने बेटे की कला विद्यालय शिक्षा के लिए धन जुटा सके। हालाँकि, उसे एक पंद्रह वर्षीय नियमित प्रीमियम यूनिट लिंक्ड बीमा योजना बेची गई थी साल पहले उसके बैंक द्वारा। उसने सोचा कि वो दो साल की सावधि जमा खरीद रही है। लेकिन बैंक ने उन्हें नियमित प्रीमियम लंबी अवधि के निवेश में डाल दिया था। उसे झटका लगा जब एक साल बाद उसे बीमा कंपनी से यह कहते हुए एक संदेश मिला कि दूसरा प्रीमियम देय है। लेकिन उसने एकमुश्त निवेश किया था। उसने सोचा, इसलिए उसने अपने बैंक रिलेशनशिप मैनेजर को बुलाया। वो चला गया था। एक और स्मार्ट स्लीक सूट था जिसने बताया उसे कि अगर उसने भुगतान नहीं किया तो वो पूरे निवेश को लागतों में खो देगी, जो उसे निवेश के समय नहीं बताया गया था। उसने विरोध किया। आपने हस्ताक्षर किए नीति तो आपको यह पता होना चाहिए था, पुशबैक था। कंचन तबाह हो गई थी। कलाकारों की आय अनिश्चित है और वो इस पैसे पर अपनी फंडिंग के लिए बैंकिंग कर रही थी बेटे की शिक्षा। और अब वो चली गई थी। एकल माता पिता के रूप में। झटका सम था और ज़ोर से पीछे हटने वाला कोई नहीं था। संभावना है कि आपके पास पहले से ही कम से कम एक खराब बीमा अनुभव है अभी। या तो आपको ईमानदारी से अपनी सेवा करने के बाद एक छोटा सा पैसा वापस मिल जाता बीस।
साल के लिए पॉलिसी, या आप उस उत्पाद में फंस गए होंगे जो आपने नहीं किया चाहना, या बेशर्मी से झूठ बोला गया और एक बेकार उत्पाद को पकड़कर छोड़ दिया गया। धोखा क्यों देते हैं और सुरक्षित रहने के लिए आप क्या कर सकते हैं? क्या आपको वास्तव में बीमा कवर की आवश्यकता है? क्या टैक्स ब्रेक के बारे में, अगर आप दूसरी पॉलिसी नहीं खरीदते हैं तो आपको वो कैसे मिलेगा? मैं प्रत्येक प्रश्न को लेने जा रहा हूँ और फिर आपके लिए कुछ बहुत ही सरल कार्य छोड़ता हूँ और नहीं। आपको बीमा उद्योग और उसे बेचने वालों के साथ व्यवहार करने की आवश्यकता है जैसे सरीसृप संक्रमित पानी से चलना। आपको उस रास्ते पर बने रहने की ज़रूरत है जो है सुरक्षित। वे तुम्हें पाने के लिए बाहर हैं। आपको अपने पैसे का ध्यान रखने की ज़रूरत है। मैं मज़ाक नहीं कर रहा हूँ। लाइफ कवर की आवश्यकता क्यों है टैक्स बचाने के लिए नहीं, सुरक्षित रिटायरमेंट के लिए नहीं। इसलिए नहीं कि विज्ञापन एजेंसी लगाती है एक साथ अच्छी चीज़ें करते हुए खुशहाल परिवारों की छवियाँ। इसलिए नहीं कि आप हैं परिवार के किसी सदस्य, दोस्त, पड़ोसी। आपके द्वारा पॉलिसी खरीदने में हाथ बटाया बैंक या सिर्फ़ एक बहुत ही न take no for answer agent. एक रात मेरे पास एक दोस्त ऋचा अग्निहोत्री का फोन आया। पढ़ाती थी उस समय भौतिकी और किसी का मूर्ख नहीं है। सामान्य, मैं नहीं कर सकता नंबर, नहीं व्यक्ति बिल्कुल। लेकिन उस दिन वो कुछ हिस्टीरिकल लग रही थी। वो नहीं जा रहा है। मोनिका, क्या आप उससे बात करेंगे? वो वो बीमा एजेंट था, जिससे परिवार ने कई बार बेकार पॉलिसी खरीदी थी 20 साल। अब, मेरा दोस्त एक वित्तीय योजनाकार के पास जाने की प्रक्रिया में था और खरीदने से इनकार कर रहा था। जिस बिंदु पर एक हताश ऋचा ने मुझे फ़ोन किया वो था जब उन्होंने पॉलिसी खरीदने तक अपना घर छोड़ने से इनकार कर दिया था। वो था पिछले रिश्तों का आह्वान किया। उसकी सास को बताने की धमकी दी, मैं तुम्हें बच्चा नहीं। मैंने फ़ोन किया और उस नीति पर चर्चा करने की कोशिश की जो वो बेच रहा था। पूछ रहा था रिटर्न और कवर पर सवाल। यह एक खराब योजना थी जिसने एक पतला कवर दिया और रिटर्न जो बैंक एफडी से भी बदतर था। जैसे ही मैंने पीछे धकेला, उसने महसूस किया कि उसका खेल खत्म हो गया था। शायद मानसिक रूप से मुझ पर गाली गलौज करते हुए वो चला गया। ऋचा अब काम करती है एक योजनाकार के साथ और अंत में अपने पोर्टफोलियो से बेकार योजनाओं को स्थानांतरित कर दिया है। मैं जीवन बीमा उत्पादों के कठिन धक्का की कहानी के बाद कहानी सुना सकता हूँ। एक अन्य महिला को एक पूर्व छात्र द्वारा उसकी सेवानिवृत्ति निधि में से बेकार योजनाओं को बेच दिया गया था।
एक कुछ साल पहले मेरे साथ काम करने वाले ड्राइवर को उसके अतीत ने एक नींबू बेचा था नियोक्ता। मेरा घर बनाने वाला ठेकेदार हर साल कहता है उसका बैंक मैनेजर उसे कई तीन साल की बीमा योजनाएँ खरीदता है। संभवतः सबसे कठिन है न कहना वे लोग हैं जिन्हें आप अच्छी तरह से जानते हैं। अगर आप किसी को लाभ पहुंचाना चाहते हैं, उन्हें बिना कुछ लिए पैसे दें। कृपया न दें यह दान या दान सम्मान इसे एक वित्तीय लेन देन बनाकर जहां आपको मिलता है बदले में कुछ। वास्तव में, आप न केवल यह पैसा खो देते हैं, बल्कि बाद में एक उत्पाद के लिए प्रीमियम जो आपके लिए काम नहीं करता है। आप अपना नुकसान कर रहे हैं इस दान को करने से आपके और आपके परिवार का वित्तीय भविष्य। आप दोनों को खो देते हैं पैसा और रिश्ता। आपको केवल एक ही कारण से जीवन बीमा कवर की आवश्यकता है। अपने परिवार की सुरक्षा के लिए वित्तीय स्वास्थ्य यदि आपकी असामयिक मृत्यु हो जाती है। एक पल के लिए अपनी आँखें बंद करें और कल्पना करें कि आप वहाँ नहीं हैं। मृत होना गंभीरता से करो। आपने अपने प्रियजनों को रोते हुए देखा होगा, तुम आसपास नहीं हो। भावनात्मक आघात के बाद आप देखते हैं आर्थिक गिद्ध घर पर ज़मीन। आप अपने जीवन साथी को यह सोचकर देखें कि अब उनका क्या होगा कि आपका ईएमआई का भुगतान करने वाला वेतन चला गया है। क्या ईएमआई पर भी कार लौटाई जाएगी? आपके किशोर बच्चे इतने बड़े हो गए हैं कि उन्हें यह एहसास हो गया है कि उनकी विदेश जाने की योजना है, अचानक केवल एक सपना है। उनसे बहुत पहले काम शुरू करना पड़ सकता है विचार। भविष्य को लेकर घोर निराशा है। बिल और फीस के बारे में और सामान जो केवल आप अपने कंधे पर उठाते हैं। जब मैंने यह अभ्यास किया तो मेरा जबरदस्त विचार था कि मैं कहाँ से पहुंचूं मृतकों से परे और परिवार की मदद करें। यह इंगित करने के लिए कि कागजात कहाँ रखे गए हैं, को वे कानाफूसी पासवर्ड जो वे खोज रहे थे। जाओ और यम के चेहरे पर मुक्का मारो और कहो, अभी मेरा समय नहीं था। मुझे अभी भी अपने परिवार का भविष्य तय करना था। और उस मैंगो कुल्फी फालूदा को खाओ जिसे मैं इतने लंबे समय से खा रहा था। और बस उस आखिरी को खत्म करो बेटर कॉल शाउल का एपिसोड। ओह ठीक है, आँखें खोलकर अच्छा लगा। जब आप एक असामयिक मृत्यु मरते हैं तो आप बहुत सी चीजें बीच में छोड़ देते हैं। यह हो सकता है भोजन, नींद, बातचीत, लड़ाई, मजाक, छुट्टी की योजना। तुम भी छोड़ दो जीवन के बीच में परिवार, शारीरिक और आर्थिक दोनों रूप से। जबकि हम अपने परिवार के साथ केवल अच्छी यादें छोड़कर काम कर सकते हैं, वो व्यक्ति बनना जो हमें लगता है कि हम हैं।
वित्तीय टुकड़ा करना बहुत आसान है। आपको यह पता लगाने की ज़रूरत है कि आपके बिना परिवार को कितना रहना होगा मासिक आय में लाना और बच्चों के भविष्य के लिए कितना शिक्षा और विवाह। आपके आश्रित माता पिता और जीवन साथी हो सकते हैं जो कमाते नहीं हैं, और जब तक वे जीवित हैं, तब तक उन्हें उनके लिए प्रदान करने की आवश्यकता हो सकती है। इस बारे में सोचो सिर्फ़ आय प्रतिस्थापन के रूप में, आप कितनी बड़ी एकमुश्त राशि, जिससे प्रतिफल अर्जित होगा, करते हैं आज की ज़रूरत है ताकि अगर आप नहीं हैं तो परिवार से आपकी आय छूट नहीं पाएगी चारों ओर। यदि आप अचानक गायब हो जाते हैं तो परिवार पर पड़ने वाला दूसरा बड़ा खर्च है आपके पास कर्ज है। गृह ऋण, कार ऋण, शिक्षा, व्यक्तिगत ऋण, क्रेडिट कार्ड ऋण। यदि आप खरीदी गई सामग्री का उपयोग जारी रखना चाहते हैं तो इन सभी को वापस चुकाना होगा एक ऋण के साथ। जबकि एक परिवार के घर से निकाल दिए जाने के कुछ ही मामले होते हैं भारत में एक बैंक द्वारा। क्या आप वास्तव में अपने परिवार पर वो दबाव चाहते हैं जब समस्या को आसानी से हल किया जा सकता है? आपको सभी की देखभाल के लिए एक जीवन बीमा कवर की आवश्यकता है। अगर आपकी जीवन रेखा समय से पहले कट जाती है तो ये खर्चे और खर्चे। अब तक आप समझ चुके होंगे कि हम एक बहुत बड़ी राशि को जीवन के रूप में देख रहे हैं। बीमा कवर कवर जोड़ें, अपनी नीतियों को देखें और उसमें जोड़ें। सम एश्योर्ड के तहत आंकड़ा, आपके पास अपनी सभी मौजूदा पॉलिसियाँ और देखें कि कैसे आपका जीवन बीमा कवर कितना है, परिपक्व होने पर पॉलिसी का मूल्य नहीं, लेकिन अगर आपकी मृत्यु हो जाती है तो लाभार्थी को क्या मिलता है? भारत में जिस तरह से बीमा बेचा गया है, मेरा अनुमान है कि आप एक पर बैठे हैं बहुत सारी बकवास नीतियाँ। मैं उन्हें डड क्यों कहता हूँ? क्योंकि वे आपका कोई समाधान नहीं करते हैं वित्तीय समस्याएँ। ये ऐसे उत्पाद हैं जिन्हें आपको या तो अच्छा देने के लिए नहीं बनाया गया है कवर या अच्छा रिटर्न। अपने शुद्धतम रूप में, एक जीवन बीमा कवर को आपको भुगतान करना चाहिए जब आप प्रीमियम की कीमत के लिए मरते हैं तो लाभार्थी को एकमुश्त राशि। यदि आप जीवित रहते हैं आपकी पॉलिसी, कोई पैसा वापस नहीं आता है। प्रीमियम को उत्पाद की कीमत के रूप में सोचें। सवाल पूछो, मुझे इस कीमत के लिए क्या मिल रहा है? यदि आप स्पष्ट रूप से प्रश्न का उत्तर नहीं दे सकते हैं तो आपके पास नहीं है टर्म प्लान। एक शुद्ध जीवन बीमा पॉलिसी को टर्म प्लान कहा जाता है।
यह कोई नीति नहीं है जिसके बारे में आपका एजेंट या बैंक आपको बताएगा। क्यों? क्योंकि यह सस्ता है और नहीं है अपना बहुत सारा पैसा सोख लो। एक औसत 35 वर्षीय व्यक्ति 25 वर्षीय टर्म प्लान खरीद सकता है कि अपने लाभार्थी को एक करोड़ रुपए 10 मिलियन रुपए देता है यदि वो उन 25 के भीतर मर जाता है सालाना 8000 से 10,000 रुपए की कीमत के लिए। अपनी योजनाओं को बाहर निकालें और देखें कि कैसे आपके पास बहुत कवर है। मैं आपको आश्वस्त कर सकता हूँ कि यदि आपके पास कोई टर्म प्लान नहीं है तो आप ज़्यादा कवर नहीं है। आपके पास एक बकवास है। यह कई, बहुत सारे डूड्स।
बाजार में जीवन बीमा उत्पादों को समझना टर्म पॉलिसी में आपका प्रीमियम वो कीमत है जो आप जीवन बीमा खरीदने के लिए चुकाते हैं। तो अगर आपका एक करोड़ के कवर के लिए प्रीमियम सालाना दस हजार रुपये है, यह वो कीमत है जिसका आप भुगतान करते हैं बीमा कंपनी आपकी असामयिक मृत्यु का जोखिम उठाने के लिए। जब आप यह पॉलिसी खरीदें, आप समझते हैं कि यदि आप पॉलिसी अवधि से आगे रहते हैं, आमतौर पर जब तक आप सेवानिवृत्ति की आयु तक पहुँचते हैं, इससे अधिक सेवानिवृत्ति के अध्याय में आपको मिलता है वापस कुछ नहीं। 20 से 30 साल के लिए आपका दस हजार रुपये प्रति वर्ष एक अपशिष्ट है। आप वापस कुछ नहीं मिला। यह वो जगह है जहां आपको अपशिष्ट होने के बारे में अपने स्वयं के विश्वास को फिर से काम करने की आवश्यकता है। यह क्या नहीं है? यह वो कीमत है जो आप लाइफ कवर खरीदने के लिए चुकाते हैं। आप आशा करते हैं कि आपका परिवार बीमा लेने की आवश्यकता नहीं है और आप वृद्धावस्था में मर जाते हैं। यह तर्क देखना आसान है कि हमें इस पैसे को एक टर्म पर बर्बाद क्यों करना चाहिए बाजार में अन्य प्रकार की पॉलिसियों को खरीदने के बजाय बंदोबस्ती पैसा बैक प्लान या यूनिट लिंक्ड पॉलिसी। एक बार जब हम समझ जाते हैं कि ये नीतियां कैसे काम करती हैं, ठेठ बंदोबस्ती बीमा पॉलिसी आपको जीवन बीमा की एक छोटी परत देती है ढकना। यह आमतौर पर आपके प्रीमियम का 10 गुना होता है। तो अगर आपका प्रीमियम पचास हजार रुपये है साल, आपका जीवन बीमा पाँच लाख रुपए है। यह आपको अपने पर रिटर्न देने का भी वादा करता है पैसे, और वो आपके लिए गाजा है, आपको एक कवर मिलता है, इसलिए आपके परिवार की तिजोरी तुम रिटर्न प्राप्त करें और आपको टैक्स ब्रेक मिलता है। जलेबी पर पिस्ता है कि पैसे परिपक्वता कर मुक्त है। जिस तरह से पॉलिसी बेची जाती है वो पूर्ण संख्या के संदर्भ में रिटर्न के बारे में बात करती है।
आप पाँच साल के लिए सालाना पचास हज़ार रुपये का निवेश करते हैं और पंद्रह साल बाद आपको पाँच लाख रुपए वापस मिलते हैं। या आप पंद्रह साल के लिए सालाना पचास हज़ार रुपये का निवेश करते हैं और आपको मिलता है दस लाख रुपए वापस। बहुत सारे शून्य के साथ पूर्ण संख्याएँ बड़ी दिखती हैं। लेकिन प्रश्न पूछें कि क्या प्रति वर्ष रिटर्न प्रतिशत है, और आपको चौंकाने वाले उत्तर मिलते हैं। पहली पॉलिसी रिटर्न चार दशमलव एक पाँच फ़ीसदी सालाना। दूसरा, तीन दशमलव नौ आठ प्रतिशत प्रति वर्ष। कभी कभी पिच सम होती है अधिक जटिल। मुझे वास्तव में यह आभास होता है कि इरादा भ्रमित करने का है और फैंसी नंबरों में उत्पाद की वास्तविक वापसी को छिपाएँ। बड़ी संख्या में मारे जाने के अत्याचार से बचने का एक आसान तरीका उपयोग करना है बहत्तर का नियम। यह एक बहुमुखी नियम है जिसे हम पुस्तक में कई बार प्रयोग करेंगे। सेवा डबल योर मनी प्रस्ताव के हर साल रिटर्न की दर जानें। बस प्रश्न पूछें, मेरा पैसा कितने समय में दोगुना हो जाता है? फिर बहत्तर को उससे भाग दे संख्या। मान लीजिए एजेंट कहता है, पंद्रह साल में आपका एक लाख रुपए बढ़कर दो लाख रुपए हो जाएगा। बहत्तर को पंद्रह से भाग दें। आपका प्रति वर्ष प्रतिफल चार दशमलव आठ प्रतिशत है, जो चार दशमलव सात तीन के करीब है संख्या जो अधिक सटीक गणना देगी। पिछले पंद्रह वर्षों में मैंने इस उद्योग, मेरी टीम और मैं को ट्रैक किया है, इन नीतियों में से सैकड़ों को डिकोड किया है ताकि यह पता लगाया जा सके कि वे आखिर में क्या लौटते हैं, आपके निवेश का प्रतिशत। अगर हम यह समझने में काफ़ी समझदार हैं कि एफडी छः या सात प्रतिशत का ब्याज वापस देता है, फिर बीमा पॉलिसी क्यों छुपाती है? यह वापसी इतनी सावधानी से? इसका कारण यह है कि वे आपको दयनीय रिटर्न देते हैं। औसतन एक गारंटी रिटर्न पॉलिसी करीब तीन फ़ीसदी सालाना रिटर्न देती है। भाग लेना किसे कहते हैं? योजनाएँ या योजनाएँ जो आपको पॉलिसी के अंत में बोनस देती हैं, शून्य दशमलव पाँच के बीच देती हैं प्रतिशत से चार प्रतिशत तक का रिटर्न। आपने इसे सही पढ़ा। एक टकसाल कार्यक्रम में हमने बीमा नियामक के एक वरिष्ठ अधिकारी को आमंत्रित किया था। वो एक नीति के बारे में बात की जिसे नियामक ने खुद डिकोड किया था और उसका रिटर्न पाया था 10 साल बाद शून्य दशमलव पाँच फ़ीसदी सालाना।
एक तरफ़ के रूप में बोनस शब्द का प्रयोग है, इसका मतलब आपके दिमाग के उस हिस्से को ट्रिगर करना है जो मुफ़्त में एक अतिरिक्त चीज़ चाहता है। लेकिन यह है शब्द के वास्तविक अर्थों में बोनस नहीं। यह तुम्हारी वापसी है। यह बैंक एफडी की तरह है जिसमें कहा गया है, अरे यार, आपको बोनस मिलता है। हम न केवल लौटते हैं आपका पैसा आपने साल के अंत में निवेश किया था, लेकिन आपको सात प्रतिशत भी देते हैं उस पर बोनस। जैसे ब्याज को बोनस कहना मूर्खतापूर्ण है, वैसे ही रिटर्न को कॉल करना की नीति एक बोनस विचित्र देती है। लेकिन यह आपके लिए भारतीय बीमा उद्योग है। चार वे आपके भरोसे और अपने बुरे उत्पादों पर विश्वास करने की इच्छा को खत्म कर देते हैं। बहुत से लोग यह सोचने की गलती करते हैं कि खराब रिटर्न इसलिए है क्योंकि जीवन बीमा कवर का प्रीमियम को फिर से कीमत के रूप में सोचें। यह कीमत है, अब आप दो चीज़ें खरीद रहे हैं, एक बीमा कवर और एक रिटर्न। एक की कीमत बीमा कवर मृत्यु दर कहा जाता है, एक ही व्यक्ति के लिए अलग नहीं हो सकता एक टर्म पॉलिसी के लिए और एक बंडल पॉलिसी के लिए, क्योंकि यह उस पर आधारित है जिसे कहा जाता है बीमान के तालिकाएँ। आइए यहाँ शब्दजाल के बारे में चिंता न करें, लेकिन केवल यह समझें कि आपके शुद्ध जीवन बीमा की कीमत की गणना अन्य बातों को ध्यान में रखकर की जाती है। एक औसत व्यक्ति कितने समय तक जीवित रहता है, उसका लिंग क्या है और वो किस उम्र में है आज। तो अब हम जानते हैं कि शुद्ध जोखिम कवर की कीमत समान होनी चाहिए एक टर्म पॉलिसी और एक एंडोमेंट पॉलिसी में। अब दो की कीमत पर नज़र डालते हैं समान कवर योजनाएँ। अगर एक पैंतीस साल के बच्चे को एक साल में एक हजार रुपये का प्रीमियम खरीदता है, व्यक्ति को टर्म प्लान में 25 साल के लिए 5 लाख रुपए का जीवन बीमा, तो लागत लाइफ कवर के मनी बैक प्लान में समान होना चाहिए, है ना? इसका मतलब है कि एक बंडल उत्पाद में सालाना पचास हजार रुपये का प्रीमियम, बस एक हजार रुपये आपके जीवन बीमा की ओर जा रहे हैं। थोक यानी उनचास हजार रुपये प्रति वर्ष आपका निवेश है। जिस दिन मुझे ये समझ में आया, दुनिया एक पल के लिए रुक गई। मैंने बाहर निकाला कबाड़ नीतियां मैं वर्षों से बेचा गया था यह देखने के लिए कि नुकसान क्या था। विशाल बंदोबस्ती योजनाएँ लंबी अवधि में धन को नष्ट कर देती हैं। जिस दिन आपको एहसास होगा कि यह है अपने निवेश और बीमा उत्पादों को अलग करने के लिए आपके सर्वोत्तम हित में, वो दिन है आप अपनी वित्तीय सुरक्षा के निर्माण की दिशा में मजबूती से आगे बढ़ते हैं। वरना आप निर्माण कर रहे हैं विक्रेता और बीमा कंपनियों के लिए धन।
जब आप एक बंडल उत्पाद खरीदते हैं तो दो चीज़ें गलत हो जाती हैं। एक, आपको जो कवर मिलता है दयनीय रूप से छोटा है। यदि आप पचास हज़ार रुपये वार्षिक प्रीमियम का भुगतान कर सकते हैं तो यह है, यह मान लेना उचित है कि आपकी वार्षिक आय कम से कम छह लाख रुपए होनी चाहिए। अगर तुम कल मरो पाँच लाख रुपए आपके परिवार के लिए बीमा भुगतान के रूप में क्या करेंगे? कुछ नहीं। जिल्च। आपको कितना खरीदना चाहिए था? कम से कम साठ लाख रुपए। इतना क्यों का उत्तर अगले भाग में मिलेगा। लेकिन चलो बस इसके साथ रहो एक पल के लिए, अधिक समय के लिए। प्रीमियम के मामले में आपको 60 लाख रुपए के कवर की क्या कीमत चुकानी पड़ेगी यदि आप इस बंडल उत्पाद को खरीदने पर जोर देते हैं? करीब 6 लाख रुपए प्रीमियम के तौर पर, यह आपकी वार्षिक आय के बिल्कुल बराबर। मैंने तुमसे कहा है, ये योजनाएँ भयानक हैं। ये इतनी मेहनत से क्यों बिकते हैं? जिस तरह से प्रोत्साहन संरचना है भारत में जीवन बीमा में निर्मित। प्रथम वर्ष का कमीशन 42 प्रतिशत तक है आपके प्रीमियम का। आपके द्वारा निवेश किए गए एक लाख रुपए के लिए एजेंट को बयालीस हजार रुपये तक जाता है जो आप पर नीति थोपता है। यह कानूनी भुगतान है। बीमा कंपनियाँ ढूंढती हैं कानूनी रूप से अनुमत चीजों के ऊपर कमीशन देने के तरीके। एक बड़ी एजेंसी फर्म ने मुझे बताया कि वे पहले का 80 प्रतिशत आसानी से प्राप्त कर सकते हैं कमीशन के रूप में प्रीमियम। ये आपके दांव हैं जो इन दोस्तों को खरीदना जारी रखते हैं योजनाएँ। क्या आपको बीमा में हर साल नए उत्पाद नहीं बेचे जाते हैं? अब तुम जानते हो क्यों। प्रथम वर्ष का कमीशन बड़ा लड्डू है जिसके बाद हर एजेंट होता है। किसे पड़ी है पॉलिसी सर्विसिंग या वार्षिक नवीनीकरण के बारे में पहला प्रीमियम बैग में होने के बाद। यूलिप के बारे में क्या तारांकन ULIP unit linked insurance plan के बारे में सोचें। इसके ऊपर बीमा की परत के साथ म्यूचुअल फंड। यूलिप वास्तव में विषाक्त हुआ करता था 2010 तक उत्पाद, लेकिन तब से लागत के मामले में काफी बेहतर हो गए हैं। लेकिन उन्हें अभी भी खराब पोर्टफोलियो प्रकटीकरण और पोर्टेबिलिटी की कमी की समस्या है। उन्हें निवेश के लिए इतने महान वाहन नहीं बनाना। मैं माई को अनबंडल करना पसंद करता हूँ मेरे बीमा से निवेश और मेरे जीवन के लिए एक बड़ी अवधि की योजना के साथ बने रहें बीमा की जरूरत है।
और मेरे निवेश के लिए म्यूचुअल फंड खरीदें। बड़ा कितना बड़ा है ढकना? मुझे कितना कवर चाहिए? अगर आज आपकी मृत्यु हो गई है तो उन सभी खर्चों के बारे में सोचें जो परिवार के आगे हैं। अब सोचें कि उन्हें सावधि जमा या कर मुक्त में कितना पैसा निकालना होगा नियमित आय उत्पन्न करने के लिए बॉन्ड या म्यूचुअल फंड। अंगूठे का नियम है कि आपको अपनी टेक होम वार्षिक आय का आठ से दस गुना चाहिए या पंद्रह से बीस आपके वार्षिक मासिक व्यय का गुना। आइए कुछ संख्याओं के साथ काम करें। मान लीजिए कि आपकी वार्षिक टेक होम आय रू है छह लाख या लगभग पचास हजार रुपये प्रति माह। तू मर, आपका कवर एक अच्छे मोटे रुपए के लिए था साठ लाख। आपके जीवन साथी को यह पैसा मिलता है। वो बॉन्ड या फंड नहीं समझती और इसे सात प्रतिशत दस वर्षीय सावधि जमा एफडी में डाल दें। वो करने में सक्षम है प्रति माह चालीस हजार रुपये उत्पन्न करते हैं। याद रखें, पचास हजार रुपये की पूरी राशि नहीं थी ग्रहण किया हुआ, एक हिस्सा था जो बच रहा था। बेशक हम मान रहे हैं कि आप बिना पैसे के नहीं मरे और आपके पास अन्य निवेश थे और आपके भविष्य निधि में वो जगह थी जो उसे भी निवेश करने के लिए मिलती थी। अपनी आय के लिए एक कवर के अलावा आपको सभी के लिए बीमा खरीदना होगा। आपके पास कर्ज है। हर बार जब आप बड़ा ऋण लेते हैं, आमतौर पर गृह ऋण, कभी-कभी पर्सनल लोन, आपके द्वारा लिए गए लोन की पूरी राशि के लिए एक टर्म कवर खरीदें। मान लीजिए आप 80 लाख रुपए का होम लोन लेते हैं, 80 लाख रुपए का टर्म कवर खरीदें। आपका बैंक आपको एक कम करने वाली कवर पॉलिसी की पेशकश कर सकता है जिसका प्रीमियम के साथ बंडल किया गया है आपकी ईएमआई। कहो नहीं, ये अधिक महँगा होने की संभावना है और इसके लिए एक और तर्क है 80 लाख रुपए का कवर खरीद रहे हैं। जैसे जैसे आपकी ऋण राशि गिरती है, आपकी उम्र बढ़ती जा रही है, अपने काम में बेहतर कर रहे हैं, आपका वेतन बढ़ रहा है, इसलिए कवर की जरूरत है उभरता हुआ।
का अच्छा समय कब है? जैसे ही आपके पास आश्रित हो या आश्रित होने की संभावना पैदा हो, खरीद लें। आमतौर पर जब आप शादी कर लेते हैं और आश्रित हो जाते हैं तो आप जीवन बीमा खरीद लेंगे, पति या पत्नी। यदि जीवन साथी कमा रहा है और आपके पास कोई ऋण नहीं है तो आप निम्न में सक्षम हो सकते हैं। बच्चों के साथ आने तक कवर की खरीद को स्थगित कर दें। तुम न हो तो भी विवाहित हैं और शादी नहीं करने की योजना बनाते हैं, लेकिन अविवाहित की जिम्मेदारी लेते हैं। भाई बहन या माता पिता आपके कंधों पर हैं।
आपको अभी भी एक जीवन बीमा पॉलिसी की आवश्यकता है। इसलिए पॉलिसी तभी खरीदें जब आपको एहसास हो कि परिवार के अन्य लोग करेंगे। अचानक मृत्यु होने पर आर्थिक कष्ट जितनी जल्दी हो सके खरीद लें क्योंकि आपको मिल जाता है आपके पहले प्रीमियम से पॉलिसी की अवधि के लिए लॉक इन किया गया। और यह है कुछ ऐसा जो आपको जानना आवश्यक है। आप जितने छोटे होंगे, आप उतने ही सस्ते होंगे जिसके लिए आप लॉक इन करेंगे। तीस को छूना आमतौर पर कवर खरीदने का एक अच्छा समय होता है। आप काफ़ी पुराने हैं, एक अच्छा आय प्रवाह और आश्रित हैं। लेकिन इतना पुराना नहीं है कि कवर भी हो सकते हैं महँगा। जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ती है, जीवन बीमा की लागत तेज़ी से बढ़ती जाती है। एक रुपये का कवर एक तीस वर्षीय व्यक्ति के लिए करोड़ रुपए प्रति वर्ष आठ हज़ार माइनस दस हज़ार रुपये के बीच खर्च होंगे। एक के लिए पैंतालीस वर्षीय। यह लागत दोगुने से अधिक होगी। क्या मैंने सुना है कि आप अपने 20 वर्षीय बेटे को खरीदने के लिए दौड़ रहे हैं जो अभी भी अंदर है, कॉलेज और कमाई से कुछ साल दूर है? आप कहते हैं, आपने अभी कहा लॉक इन जल्दी। मैं बस यही कर रहा हूँ, नहीं? आह, लेकिन एक आय होनी चाहिए जो आप कर रहे हैं बीमा। आपको जो कवर मिलता है, वो आपकी कमाई का गुणक होता है। तो नो इनकम का मतलब कि बड़े कवर की संभावना कम है। तो जल्दी खरीदो और सस्ता खरीदो, लेकिन याद रखें कि आपको इस निर्णय को अगले पर कई बार फिर से देखना होगा। 25-30 वर्ष। करों के बारे में क्या? नमस्ते, लेकिन मेरी टैक्स सेविंग का क्या? मैं उसके लिए क्या करने जा रहा हूँ? बहुत सारा उस तालाब में मछली। इतना ठंडा। हमें यह सोचने के लिए लाया गया है कि एक जीवन बीमा प्रीमियम साल के अंत में टैक्स बचाने का एकमात्र तरीका है। मुझे हर साल 15 मार्च के आसपास बहुत सारे घिनौने फोन आते थे और पूछते थे कि क्या कर बचत निवेश करने के बारे में करना। चूँकि इसमें थोड़ा सा काम है 80 सी बास्केट में अन्य उत्पादों को ऑन बोर्ड करने और बीमा में किया जाना चाहिए। एजेंट को आपके पहले प्रीमियम का 42 प्रतिशत कमीशन के रूप में मिलता है। अनुमान लगाएँ कि कौन सा है खरीदना आसान है। पैनिक कॉल क्यों बंद हुए? दोस्त और परिवार होशियार हो गए। इसके अलावा मुझे लगता है कि मैंने कुछ पर तंज कसा होगा। यदि आप मुझसे एक ही बात पूछते हैं 15 मार्च को साल, और फिर जाओ और एक और लानत नीति खरीदो, मैं अंत में स्नैप करूँगा, नहीं?
मानव और वो सब। अस्सी सी बास्केट में आपके पास बहुत सारे विकल्प हैं, लेकिन निवेश के लिए आप कर सकते हैं एक विशेष पाँच साल की बैंक जमा राशि जो आपको समान टैक्स ब्रेक देती है। आप में निवेश कर सकते हैं सार्वजनिक भविष्य निधि पीपीएफ, राष्ट्रीय पेंशन योजना एनपीएस या कर म्यूचुअल फंड की बचत। इन म्यूचुअल फंड को equity linked saving scheme ELSS कहा जाता है और ये है टैक्स ब्रेक प्राप्त करते हुए लंबी अवधि के निवेश के लिए मेरा पसंदीदा। हम बहुत कुछ सुनेंगे म्यूचुअल फंड के अध्याय में फंड के बारे में अधिक जानकारी। बेशक, यदि आपका हिस्सा है बहुत अच्छा। आपको कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। आपका भविष्य निधि योगदान एक दशमलव पाँच लाख रुपए तक की कर बचत राशि के रूप में लिया जाएगा। आपको वही देना डट बीमा योजना के रूप में लाभ। कौन सी पॉलिसी खरीदनी है और कैसे खरीदना है? अब जब आप पूरी तरह से कहानी प्राप्त कर चुके हैं कि आपको एक जीवन बीमा कवर की आवश्यकता है जो कि है आपकी वार्षिक टेक होम आय का कम से कम आठ माइनस दस गुना, और आपको एक कवर खरीदने की आवश्यकता है जो आपको आर्थिक रूप से स्वतंत्र होने तक ले जाता है। अगला प्रश्न खड़ा होता है, व्हाट खरीदने की नीति? क्या निजी क्षेत्र के बीमाकर्ता सुरक्षित हैं? पॉलिसी खरीदते हैं वो एक कंपनी से सस्ते प्लान प्राप्त करने का मिश्रण है जो है अपने दावों का सम्मान करने के लिए जाना जाता है। सस्ता क्यों? टर्म इंश्योरेंस एक शुद्ध वैनिला है उत्पाद। आप एक प्रीमियम का भुगतान करते हैं। यदि आप मर जाते हैं तो कंपनी एक मोटा चेक सौंपती है तुम्हारा जीवन साथी। चूँकि यह एक दीर्घकालिक अनुबंध है, आमतौर पर 25 से 25 वर्ष की पॉलिसी अवधि, याद रखें। हम आपको आपकी सेवानिवृत्ति तक कवर प्रदान कर रहे हैं। आप जितना सस्ता खरीदेंगे उतना अच्छा होगा। साथ ही, एक बार जब आप किसी विशेष कीमत पर पॉलिसी खरीदते हैं, आप इस कीमत में फंस जाते हैं। पिछले अध्याय में चिकित्सा नीतियों के विपरीत मुद्रास्फीति पर विचार करें और 15 वर्षों के बाद आपके द्वारा भुगतान किया जाने वाला प्रीमियम सिर्फ आधा है आपके द्वारा वास्तविक रूप में भुगतान किए गए रुपए का। नियम एक, एक सस्ता प्लान प्राप्त करें। हटाने के बाद से ऑनलाइन योजनाएँ सबसे सस्ती हैं। एजेंट कमीशन आपके प्रथम वर्ष के प्रीमियम का 42 प्रतिशत तक से बीमा की कीमत। कुछ साल पहले जब टर्म प्लान ऑनलाइन लॉन्च किए गए थे, तब कीमतों में लगभग आधी गिरावट। एक एजेंट द्वारा बेची गई पॉलिसी की लागत से दुगनी होती है पॉलिसी जो आप ऑनलाइन खरीदते हैं। हमने अपनी नीतियों को बीच में ही एक खरीदे गए एजेंट से एक ऑनलाइन में बदल दिया कुछ साल पहले।
हम बड़े थे और हमें अधिक कवर मिला, लेकिन ऑनलाइन कीमत थी पुरानी पॉलिसी के लिए हम जो कीमत चुका रहे थे, उससे थोड़ा ही अधिक। हमने छोड़ दिया पुरानी पॉलिसी और नई खरीदी। सौभाग्य से हमने इसका उपयोग नहीं किया है और उम्मीद है कि पैसा बर्बाद हो जाता है और नाली में चला जाता है। नियम दो, टर्म कवर खरीदते समय बीमा फर्म के दावों के अनुभव की जाँच करें। अपनी उम्र के लिए कम कीमतों के संदर्भ में अपनी पसंद की तीन या चार नीतियों को शॉर्टलिस्ट करें, कवर और कार्यकाल, और फिर दावों के अनुभव को देखना शुरू करें। ऐसा नहीं है ढूँढने में आसान। पचानवे प्रतिशत से अधिक का दावा अनुभव ठीक है। इसका मतलब है कि कंपनी दायर किए गए दावों का पचानवे प्रतिशत भुगतान करती है। इस पर एक साधारण गूगल सर्च करें मीट्रिक यह देखने के लिए कि कौन सी कंपनियाँ दिखाई देती हैं। क्या निजी कंपनियाँ सुरक्षित हैं? मुझसे लगभग हर बार जब भी बात की गई है, मुझसे यह पूछा गया है मेरी सार्वजनिक वार्ता में बीमा के बारे में। सुरक्षित से हमारा क्या तात्पर्य है? क्या वे दौड़ेंगे हमारे पैसे से दूर? नहीं, वे नहीं करेंगे। हमारे पास एक नियामक है जो सेट करता है खेल के नियम। ये नियम कहते हैं कि किसी भी बीमा कंपनी के पास होना चाहिए विलायक होने के लिए पर्याप्त धन। क्या बीमा कंपनी लगभग 20 वर्ष की होगी बाद में? खैर, उनमें से कुछ पहले से ही पिछले पंद्रह से व्यवसाय में है साल और भविष्य में भी आसपास रहेगा। अगर कोई कंपनी इससे बाहर निकलना चाहती है बीमा व्यवसाय, यह अपने शेयरों को किसी अन्य कंपनी को बेच देगा या अधिग्रहण कर लेगा। तो हाँ, किसी भी कंपनी से के दावों के अनुभव के साथ टर्म प्लान खरीदना सुरक्षित है कम से कम पचानवे प्रतिशत। एक योजना है आपको पीछे छूटे लोगों के लिए एक योजना बनाने की आवश्यकता है। यह कल्पना कीजिए, आपका जीवन साथी, जो वित्तीय निर्णयों में सक्रिय भागीदार नहीं है, वो अचानक से प्रभावित होता है आपका आघात इससे जल्दी मुकाबला कर रहा है और एक बड़ी एकमुश्त राशि बैंक को प्रभावित कर रही है। आपको उसके पास एक योजना है जो उसका मार्गदर्शन करेगी। मैं उसका जानबूझकर इस्तेमाल करता हूँ क्योंकि ज्यादातर यह है जो पुरुष भारतीय घर में वित्त संभालते हैं। मेरा अपवाद है जहाँ मैं घर में वित्तीय नियोजन की चिंता। आइए इस बारे में अधिक विस्तार से बात करते हैं वसीयत के अध्याय में। मुझे लाइफ कवर की आवश्यकता कब नहीं है? यदि आपकी आय पर कोई आश्रित नहीं है तो आपको किसी जीवन बीमा की आवश्यकता नहीं है ढकना। मुझे इसे दोहराने दो। अगर आपकी आय से चूकने वाला कोई नहीं होगा, खरीदारी न करें एक जीवन बीमा कवर।
एक और स्थिति है जिसमें आपको आवश्यकता नहीं है, कवर, जब आप आर्थिक रूप से मुक्त हों। आप आर्थिक रूप से कब मुक्त हैं? जब आपको अपने बिल, ईएमआई, शुल्क और अन्य भुगतान करने के लिए काम पर जाने की आवश्यकता न हो जीने की कीमत। आपके निवेश इतने बड़े हैं कि आपके सभी खर्चों को पूरा कर सकते हैं, वर्तमान और भविष्य। ज़्यादातर लोग 60 साल की उम्र के आसपास इस मुकाम तक पहुँचते हैं, जब वे सेवानिवृत्त होते हैं। सेवानिवृत्ति या तो पेंशन के साथ आती है या एकमुश्त जो आय अर्जित करने के लिए निवेश किया। लेकिन मान लीजिए कि आप बीच में ही बहुत अमीर हो जाते हैं। हो सकता है कि आप उस व्यवसाय को नकद कर दें जो आप अपना और केवल उस पैसे का निवेश करने की योजना बनाते हैं और अब और काम नहीं करते हैं। यह आपको विरासत में मिला है, आपके माता पिता से बड़ी संपत्ति जो आपकी सभी वित्तीय जरूरतों का ख्याल रखती है। कब ऐसा होता है, आपको लाइफ कवर की ज़रूरत नहीं है। क्या होगा यदि आप मर जाते हैं? वही कोष होगा परिवार की देखभाल करना। जीवन बीमा कवर का काम तब तक आपकी सेवा करना है जब तक आप कर्ज मुक्त नहीं हो जाते और वित्तीय रूप से आत्मनिर्भर। जिस क्षण ऐसा होता है, आप अपना कार्यकाल रोक सकते हैं बीमा योजना। याद रखें कि ये वार्षिक अनुबंध हैं। यदि आप इसे समाप्त करते हैं तो आप कुछ नहीं खोना। यदि आप अपनी बंदोबस्ती नीतियों को बीच में ही समाप्त कर देते हैं तो आप बहुत कुछ खो देते हैं। टर्म प्लान के साथ बने रहने का एक और कारण। कंचन की कहानी का अंत अच्छा हुआ। मैंने उसे बताया कि कैसे वापस लड़ना है। उसने अमेरिका को लिखा बैंक का मुख्यालय। अपने मेल में वैश्विक सीईओ का नाम। दो सप्ताह में वो उसके पैसे वापस थे। उसका बेटा ब्रिटेन में कला विद्यालय गया और अब एक नवोदित है दिल्ली के कलाकार और थिएटर पसंद। कंचन अब एक प्रमाणित वित्तीय कंपनी के साथ काम करती है, योजनाकार और नियमित रूप से मुझे यह कहने के लिए फ़ोन करता है। धन्यवाद, आपने मेरी जान बचाई। मुझे बहुत लगता है मेरे जीवन के नियंत्रण में। अध्याय के अंत में मैं इसे एक बार और कहूँगा। अपने परिवार की रक्षा के लिए आपकी असामयिक मृत्यु के खिलाफ आपको केवल एक शुद्ध जीवन बीमा उत्पाद की आवश्यकता है, टर्म कवर। किसी अन्य प्रकार का कवर न खरीदें। निवेश और मिश्रण न करें एक ही उत्पाद में बीमा। लाइफ कवर आपके मनी बॉक्स का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है जो अनुमति देता है अपने परिवार को अपनी जीवन शैली और भविष्य के लक्ष्यों को बनाए रखने के लिए। आप दशकों से इस उत्पाद के बारे में गुमराह किया गया है।
तुम हो ठीक है अगर एक, आपके पास शुद्ध टर्म इंश्योरेंस प्लान है। दो, आपने एजेंट कमीशन लागत को हटाने के लिए इसे ऑनलाइन खरीदा है। तीन, आपके पास एक भी यूलेपिया पारंपरिक योजना नहीं है धन का डिब्बा। चार, आपके पास एक सम एश्योर्ड है जो आपके सालाना आठ से दस गुना है टेक होम आय या आपकी वार्षिक आय का पंद्रह से बीस गुना व्यय।